Age Shaming अक्सर देखा है कि लोग किसी को अपमानित करने के लिए, किसी को हैरस करने के लिए उसकी Age Shaming करते हैं कि तेरी उम्र हो गई, तो बुढधा हो गया, तो बुढधी हो गई लेकिन और लोग को बुरा भी लग जाता है जैसे बच्पन का बुरा नहीं लगता, टीनेजिस में बुरा नहीं लगता, जवानी में बुरा नहीं लगता तो आपको बुढ़े होने पर, यानि प्रॉड अवस्था में या ओल एज की तरफ जाने में क्यों बुरा लगता है वही जीवन का सत्य है, अपनी उम्र को गरिमा से स्वीकार करना सीखिए और जो body shaming के साथ, जो age shaming करते हैं, उनको भी सोचना चाहिए कि जो उम्र देखना वो नसीप की बात होती है, किसमत की बात होती है अगर 25 साल की उम्र में आपके सामने की अम्राज आके खड़े हो जाए और कहें कि चलो तब आपको मालूम पड़ेगा कि उम्र पाना कितनी किस्मत की बात होती है तो इन छोटी तुच्ची बातों से बचिए और एज शेमिंग मत करिए क्योंकि बूरा होना किस्मत की बात है गरिमा की बात है अनुभवों की बात है आप अपने अनुभव से वो बनते हैं और मुझे तो बुढ़े लोग जिनके चहरे पे एक मिस्कराहट होती है एक तेज होता है और जीवन के अनुभव होते हैं वो दुनिया के सबसे खुबसूरत लोग लगते हैं